नमस्कार दोस्तों, मैं hitesh gupta स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल Marketing Fundas पे। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि फेसबुक में ऑटोमेटेड रूल्स क्या हैं और उनका क्या यूज़ है, क्या फ़ायदा है। दोस्तों ऑटोमेटेड रूल्स से आपको कई सारे बेनिफिट हो सकते हैं, आप चीज़ों को इजीली मैनेज कर सकते हो, तो इसके बारे में जानिए और इसको प्रैक्टिकली करके देखिए। दोस्तों हमारे चैनल में बहुत सारी सीरीज आ चुकी हैं, कई सौ वीडियोज़ हैं और बहुत सारी सीरीज आ रही हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए नहीं करा है, ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिले और आप free of cost digital marketing practical level पे सीख पाएँ और अपने दोस्तों को प्लीज़ बताइएगा। तो दोस्तों चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और सीखते हैं।
तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि फेसबुक के अंदर आप बिजनेस मैनेजर अकाउंट में किस तरीके से ऑटोमेटेड रूल्स क्रिएट कर सकते हो। दोस्तों जब आप बहुत सारे कैंपेन्स मैनेज कर रहे होते हो या आप बहुत ज़्यादा बिजी हो, तब क्या होता है कि ये ऑटोमेटेड रूल्स ऑटोमेटिकली आपकी चीज़ों को मैनेज करते हैं। लाइक फॉर एन एग्जांपल, आपने कई कंडीशंस लगा दी कि ये वाला कैंपेन अगर इतनी कॉस्ट पर लीड या कॉस्ट से ज़्यादा बढ़े तो मेरा ये कैंपेन ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाए, ठीक है, या मेरे पास इतने इसके रिजल्ट्स आ जाएं तो मेरे पास नोटिफिकेशन आ जाए। इस तरीके से बहुत सारे ऑटोमेटेड रूल्स आप अलग-अलग कैंपेन में या फिर कंप्लीट एक क्या कहते हैं आप एक, एक सिंगल अकाउंट में या अलग-अलग अकाउंट्स में लगा सकते हो, कैंपेन्स में लगा सकते हो। और वो कैसे लगाना है वो मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि ये यूज़फुल फीचर है और कई बारी अगर आप सिंगल हैंडेडली बहुत सारे अकाउंट्स और कैंपेन्स मैनेज करते हो तो चीज़ें मिस हो जाती हैं। मॉनिटरिंग के अंदर कभी-कभी आप चीज़ पे ध्यान नहीं दे पाते, उसकी कॉस्टिंग बढ़ जाती है, इससे आपका मतलब मॉनिटरिंग लॉस हो सकता है, आपको रिजल्ट्स के अंदर जो आप चाह रहे हो उसमें आपको वो डिज़ायर्ड चीज़ें नहीं मिलती हैं। तो इसलिए दोस्तों जो ऑटोमेटेड रूल्स हैं ये लगाना भी आसान है और ये इंस्टेंटली काम करते हैं। तो देखिए दोस्तों कैसे ऑटोमेटेड रूल्स का जो ऑप्शन होता है वो आपको एक तो यहाँ पर जब आप जाओगे, यहाँ पर एड मैनेजर में इधर क्लिक करोगे ऊपर, ये जो आप ऑप्शन देख रहे हो मेन्यू का, अब इसके अंदर नीचे देखिए ऑटोमेटेड रूल्स का ऑप्शन आता है, यहाँ पर जाकर भी आप ऑटोमेटेड रूल्स लगा सकते हो। जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो अब होगा क्या दोस्तों, हम और ऑटोमेटेड जो हमारे रूल्स के सेक्शन के अंदर आ गए। अगर यहाँ पर हमने कोई रूल्स लगाए होते तो यहाँ पर हमें वो रूल्स शो कर रहे होते, ठीक है। तो अब हम रूल पहले लगाते हैं फिर आपको दिखाते हैं, वापस चलेंगे उधर ही। तो दोस्तों रूल्स पर्टिकुलर कैंपेन पे, सारे कैंपेन्स पे या पर्टिकुलर एड पे, एड अकाउंट पे, इस पे अलग-अलग जो एड ग्रुप पे, इस पे अलग अलग भी हम लगा सकते हैं। तो हम मान लीजिए कि अभी मैं एक कैंपेन ऑन कर देता हूँ, यहाँ पर हम जाते हैं लाइक वीडियो व्यूज वाला हमने कैंपेन यहाँ पर ऑन कर दिया, ठीक है। तो वो एक्टिव कैंपेन्स पे रूल लगता है। तो अभी एक बारी मैंने इसको ऑन कर दिया है, यहाँ पर देखिए ये ऊपर आ गया है। तो अब मैंने क्या करना है, ये जो कैंपेन है ऑलरेडी सेलेक्टेड है, तो जिस भी कैंपेन में आपको लगाना है तो सेलेक्ट कर लो, सब पे लगाना है तो सारे सेलेक्ट कर लो। तो जैसे हमने यहाँ पर एक कैंपेन सेलेक्ट कर लिया है, अब सेलेक्ट करने के बाद हम क्या करेंगे, इधर ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पर ऑटोमेटेड रूल्स, यहाँ पर create a new rule, apply an existing rule या मैनेज रूल्स, ठीक है। मैनेज रूल्स ये सब तब होगा जब आपके रूल्स ऑलरेडी यहाँ पर बने होंगे। अब क्रिएट अ न्यू रूल, एक नया रूल बना के दिखाते हैं आपको। तो क्लिक करेंगे क्रिएट अ न्यू रूल के ऊपर। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर आ गया है, और पढ़ भी सकते हैं आप, automatically update campaigns, ad sets और ads in bulk by creating automated rules. जैसे कि बता रहा है कि आप कैंपेन्स को, ठीक है, एड सेट्स को और एड्स को बल्क में कर सकते हो ऑटोमेटेड रूल्स के थ्रू मैनेज। तो इस तरीके से अब आपको एक चीज सिखा रहे हैं, एक कैंपेन जो हमने सेलेक्ट कर लिया है, यहाँ पर लिखा भी आ रहा है एक कैंपेन या active ad sets in one campaign या active ads in one campaign. तो मैं तो कैंपेन ही कर रहा हूँ, अगर आपको सिर्फ एड सेट पे करना है या आपको सिर्फ एड पे करना है तो आप वो सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है, या ऑल एक्टिव कैंपेन्स, ये आपके ऊपर है आपको कौन सा चूज करना है। तो मैं एक कैंपेन का करके दिखा रहा हूँ, प्रोसेस वही है। अब यहाँ पर हमने क्या करा, हमने एक कैंपेन चूज कर लिया। अब यहाँ पर हमसे पूछता है कि टर्न ऑन कैंपेन्स को ऑफ कर देना है, एक्शन क्या लेना है, या कैंपेन को ऑन करना है, या कोई नोटिफिकेशन भेजना है, या adjust bids like increase daily budget कर दो या डिक्रीज डेली बजट बाय। तो ये अभी हम करते हैं जो हम आपको बता रहे हैं टर्न ऑफ का। तो एक हमने चूज कर लिया एक्शन कि हमारा कैंपेन टर्न ऑफ हो जाए, ठीक है। तो अब ये जो दिखा रहा है दोस्तों कंडीशंस, तो पहले हमने अब यहाँ पर हमें कंडीशन लगानी पड़ेगी कि भाई हमारा जो ये कैंपेन है कब ऑफ होगा, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत सारे मतलब ऑप्शंस आते हैं, हमें देखना है कि हमारा स्पेंड ज़्यादा हो रहा है तब हमें लगाना है, लाइफ स्पेंड मतलब टोटल बजट ज़्यादा हो गया एक पर्टिकुलर सीमा से तब लगाना है, ये frequency, results, cost per result, ठीक है। तो इस तरीके से आप इतने सारे ऑप्शंस हैं, ठीक है। अब ये आ गया मोबाइल, ये मोबाइल ऐप के लिए, वेबसाइट परचेज के लिए है, ठीक है। ये रिटर्न ऑन, ये जो एड स्पेंड के ऊपर अगर हमें लगाना है, अगर वो मान लो आपकी रिटर्न ऑन एड स्पेंड आपने लगा रखा है यदि सौ परसेंट हो कि एक रुपये दो सौ परसेंट हो, एक रुपये में लगा रहा हूँ तो दो रुपये आए। अब मान लो आपके दो रुपये जो आ रहा है वो नहीं आ रहा, ठीक है, कम आ रहा है या कुछ आ रहा है, तो आप चाहते हो वो स्टॉप हो जाए। तो इस तरीके से आप अलग अलग यहाँ पर सेटिंग्स देख सकते हो। अभी हम क्या करते हैं, कॉस्ट पर रिजल्ट को ही लेकर चलते हैं कि हमारा अगर cost per result is greater than मतलब ज़्यादा आए कम आए, ये सब हमें देखना है, ठीक है। अगर वो ज़्यादा आता है एक रुपये से, ठीक है, इसको हम ऐड कर लेते हैं। अगर एक रुपये से ज़्यादा, बिकॉज ये हमने लगाया है हमारा जो कैंपेन है वीडियो व्यूज़ का, तो अगर हमारा वीडियो व्यूज़ एक रुपये से ज़्यादा व्यू आता है तो हमारी ये चीज़ अप्लाई हो जाए, ठीक है। अब यहाँ पर जो टाइम रेंज है वो लाइफ टाइम के लिए है, आज के लिए है, कैसे हमें लगाना है, ठीक है। लाइफ टाइम के लिए लगा दें, बिकॉज जब तक कैंपेन चलेगा, अब डेली डेली तो हम नहीं देख रहे, कभी कॉस्ट हमारी अस्सी पैसे आ रही है, पचास पैसे आ रही है, सत्तर पैसे आ रही है, अब मान लो एक रुपये से एक्सीड कर रही है तो वो स्टॉप कर देगा, ठीक है। एक दिन के लिए लगाना है, अगर आपको एक दिन के लिए लगाना है वो भी लगा सकते हो, तो ये आपको देखना है। तो मैंने तो लाइफ टाइम कर दिया है कि जब तक ये कैंपेन चले, अगर इससे ऊपर एक्सीड हो रही है तो मैं अफोर्ड नहीं कर सकता जी, बंद कर दो, ठीक है। और उससे नीचे चल रहा है तो मेरा तो लिमिट लगा हुआ है, वो चलता रहेगा है, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने एक चीज़ सेट कर दी। अब यहाँ पर क्या एट्रीब्यूशन विंडो क्या होता है, ये बाय डिफॉल्ट भी होता है और हम कस्टम भी कर सकते हैं। इसका मतलब समझाता हूँ। यहाँ पर देखिए, यहाँ से आपको क्लियर होगा कि फेसबुक अगर हमारा ऐड कोई देखता है और उस ऐड पे एक्शन लेता है, मतलब मान लो उसने ऐड देखा, क्लिक कर दिया ऐड पे, या ऐड देखा आज और सात दिन के बाद क्लिक कर दिया, तो इस तरीके से हमने यहाँ पर एक एट्रीब्यूशन विंडो लगा दी। और हमारे ऐड पे क्लिक करने के बाद अगर वो 28 दिन या 7 दिन के अंदर आता है, ठीक है, और मतलब हमारे वो ऐड पे क्लिक करने के बाद वापस हमारी वेबसाइट पे आता है विद इन वन डे, सात दिन, अट्ठाईस दिन, तो उसको कन्वर्जन मानता है फेसबुक। तो ये बाय डिफॉल्ट तो अगर एक दिन हमारा कोई ऐड देखता है और सेम डे वो उस ऐड पे एक्शन लेता है तो इसको कन्वर्जन मानता है फेसबुक। और अगर हमारी वेबसाइट पे वो दोबारा वापस आता है, ठीक है, उसी दिन या सात दिन या अट्ठाईस दिन के अंदर, तो फेसबुक अगर अट्ठाईस दिन के अंदर कोई वापस उसी ऐड से आ रहा है तो उसको भी कन्वर्जन मानता है। या आपके ऊपर आप चाहे इसको सात दिन कर दो कि भले उसने आज मेरा ऐड देखा, उसने कुछ एक्शन लिया, या वो वापस जब वो आया सात दिन के अंदर और वेबसाइट पे उसने कुछ भी परचेज करा है, कुछ भी जो एक्शन लिया, तो उसको आप कन्वर्जन मान रहे हो, तब मान रहे हो जब वो सात दिन के अंदर अंदर हो रहा है। फेसबुक बाय डिफॉल्ट मानता है अट्ठाईस दिन। तो ये आपको देखना है आपको क्या लगाना है। अभी हम इसको बाय डिफॉल्ट रहने देते हैं, ठीक है। कस्टम आप करना चाहो तो कर सकते हो। अब शेड्यूल क्या होता है दोस्तों कि आपके ये जो एक्शन, ये जो मतलब रूल्स ये जो हमने लगाए हैं, ये मतलब कैसे कैसे मतलब रिव्यू हो या चीज़ें यूजली एवरी थर्टी मिनट्स के अंदर, ठीक है, या दिन में एक बार, या कस्टम आप करना चाहते हो टाइम वगैरह बारह घंटे में एक बार, जैसे भी। तो मैं तो इसको कंटिन्यूस ही रखना चाहता हूँ, ठीक है, कि वो मतलब रिव्यू करता रहे, देखता रहे, ठीक है। और अगर फेसबुक नोटिफिकेशन तो आपको देगा ही अगर आपका रूल मैट करता है, कंडीशन मैट करती है, मगर आप उस नोटिफिकेशन को अपनी मेल पे भी चाहते हो तो यहाँ पर क्लिक कर दो, नहीं चाहते तो इसको हटा सकते हो, ठीक है। तो और यहाँ पर इस रूल का एक नाम दे देते हैं।
cost per view greater than one rupee. मैंने इस तरीके से एक नाम दे दिया, मेरे को याद रहेगा मैंने क्या कंडीशन लगाई थी और किस पर लगाई थी, कॉस्ट पर उस पर लगाई थी, ठीक है। तो मैं क्रिएट करता हूँ। अब जैसे ये मैं क्रिएट करूंगा मेरा रूल क्रिएट हो गया। अब जैसे मैनेज रूल्स में मैं क्लिक करूंगा, ठीक है, तो जहां मैं आपको ऑटोमेटेड रूल्स में लेकर गया था तब ब्लैंक आ रहा था। अब देखिए यहाँ पर हमारा जो हमने रूल क्रिएट करा ये आ गया है, ये यहाँ पर एक्टिव दिखा रहा है, ठीक है। एक्शंस क्या है, अगर मैं प्रीव्यू करना चाहूँ प्रीव्यू कर सकता हूँ, एडिट करना चाहूँ कुछ वापस एडिट कर सकता हूँ। मान लीजिए मैं अपना अभी एक रुपये मैंने व्यू लगाया, उसको मैं कम करके अस्सी पैसे करना चाहूँ, बढ़ाना चाहूँ, वो कर सकता हूँ, ठीक है, रन कर सकता हूँ, डिलीट कर सकता हूँ अगर मेरे को इसको रूल को डिलीट करना है। तो इस तरीके से यहाँ पर आकर हम ऑटोमेटेड रूल्स के यहाँ पर सेक्शन में आके चीज़ों को कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप कितने भी रूल्स बना सकते हो, अलग-अलग कैंपेन्स पे बना सकते हो, सारे कैंपेन के लिए एक बना सकते हो, या फिर क्या कहते हैं आप अलग एड्स पे बना सकते हो, एड सेट के ऊपर बना सकते हो। तो ये तो हमने एक तरीका बताया, एक कंडीशन के ऊपर बताया, बट अगर आप बहुत सारी कंपनीज का या अपनी ही कंपनी के बहुत सारे बीसियों कैंपेन चला रहे हो तो दोस्तों हर चीज हर इंसान को हर वक्त याद नहीं रहती, बिकॉज वो बिजी रहता है अपने दिन के शेड्यूल्स में। तो ऑटोमेटेड रूल्स यूज करोगे तो आपको लॉस होने से बच जाएगा, आपके स्पेंडिंग एक्सीड होने से बच जाएगी। तो इन सब चीज़ों से, छोटी-छोटी चीज़ों से आप अपने डिजायर्ड रिजल्ट्स को मेट करोगे, चीज़ें ऑटोमेटिकली स्टॉप हो जाएंगी अगर वो एक्सीड कर रही होंगी आपके बजट्स को या आपकी परफॉर्मेंस डाउन जा रही होगी। तो प्लीज़ इन चीज़ों का ध्यान रखिए, इन चीज़ों को अप्लाई कीजिए। यही हमारा मकसद है कि आप बेसिक से बेसिक और एडवांस लेवल तक की चीज़ों को करना सीखें। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। Thank you.
तो दोस्तों आज हमने ऑटोमेटेड रूल्स के बारे में जाना, उम्मीद करता हूं आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा, अब आप इसको इजीली इंप्लीमेंट कर पाओगे। दोस्तों इसी तरीके से फेसबुक, गूगल, यूट्यूब और बहुत सारे Digital Marketing के प्लेटफॉर्म्स पे लगातार आप लोगों के लिए वीडियोस ला रहे हैं, ताकि आप लोगों को हम Digital Marketing कंप्लीटली सिखाएं, प्रैक्टिकली सिखाएं, थ्योरेटिकल भी आपको क्लियर करें, प्रैक्टिकल भी करना बताएंगे, टिप्स भी बताएंगे और आपको ट्रिक्स भी बताएंगे, ताकि आप बिगनर टू एडवांस लेवल चीज़ों को करना सीखो और अपने बिजनेस को, करियर को ग्रो कर पाओ। तो दोस्तों हमें आपका चाहिए प्यार, जो कि आप हमें अपने कमेंट्स, लाइक, शेयर के थ्रू दे सकते हो। हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों पे शेयर कीजिए ताकि वो लोग भी इसका बेनिफिट उठाएं और हमारा चैनल भी ग्रो हो। तो दोस्तों मिल के इंडिया को डिजिटली एम्पावर करते हैं। Thank you for watching digital marketing fundas.